देखिए पहला नमबर आपसे पूछा गया है बुद्ध की मरत्यों के प्रश्चाथ प्रताम बहुत संगीत की अध्यस्ता किसके द्वारा की गई थी चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए राइट अंसर क्या होगा हाँ यहाँ पर देखिए जवाब आ गया कह रहा है महा कस्या आपके द्वारा बिल्कुल सही है हाना बिल्कुल सही जवाब दिया गया जिनका भी जवाब आ रहा है अगला प्रश्चन बताईए हाँ बिल्कुल सही जवाब है नेक्स्ट प्रश्चन बताईए यहाँ पर कि निमलिखित में से किसका प्राचीन नाम था यहां पर देखिए राई डंसर बताईए क्या होगा और यहां पर देखिए जवाब बताया जा रहा है कहरें बुंदेल खंडगा बिल्कुल सही जवाब है कुछ लोग मालवा कमार रहे हैं हाना आई मालवत नहीं है हना बुंद यहां पर आफ़ सनल लिखा हुआ है पहला मन्ति मंडल के सदस्य नहीं होता है है जना कौँ सही नहीं यह वाला तौ सही है उससे मतदानका धिकार नहीं होता यहीं वाला आपका सही नहीं बाकी सब सही है आपसा नमबर डी होगा बिल्कुल सही अंसर दिया गया अगला प्रिश्ण बताईए तुजुक आब आबरी किस भासा में लिखा गया था चले यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना राइट अंसर है यहाँ पर क्या होगा तुजुक आब आबरी हाँ यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बिचा गया है कह रहे हैं तुर्की में बिल्कुल सही जवाब है आपसा नमबर सी होगा हाँ बिल्कुल राइट अंसर दिया गया अगला प्रिश्ण बताईए बिल्कुल सही जवाब है मूर्ति पूजा का जो आरंभ है कब से माना जाता है तो यहाँ पर अंसर आपका होगा पूर्वे आर्र बिकलप आपका डी नमबर होगा कुछ लोग कुसार मार रहे हैं कुसार नहीं यह पूर्वे आर्र इसका अंसर सही है आपसा नमबर यहाँ प्रश्ण को भारत का राष्टी धरोवर पस्व गोसित किया गया है अगला प्रश्ण ने अपने राजधानी थाने सोर से कहां पर इस्थानांत्रित की थी बताईए यहां पर दिखेंगे जवाब ना है जब बहुत लगए और यहाँ पर दिखेंगे जवाब भी साकाग्या है साथ नंबर कहरे रहे हूए कि चलिए ऱकसर पड़ें चलिए यहाँ पर करना ओजो होगा है ना वल्कुल सही है करना जोगा कि अगला प्रस्ण बताईए हुमायूने होमायूने चुनार दुर्ग पर प्रताम आक्रमांड कप किया था यहां पर बनाइट एंसर क्या होगा चलिए यहां पर देखिए कमेंड करिए हुमायू ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया था हाँ कह रहे हैं 1532 में किया था है ना बिल्कुल सही जवाब है प्रथम बार आक्रमण कब किया था 1532 में किया था हाँ बिल्कुल सही अंसर दिया गए आगला प्रिश्ण बताईए खजुराहों का मांत गेस्वर मंदिर किस देवताओं को संबल पित है यहां यहां पर देगे जवाब आ गया है बिल्कुल सभी जवाब पिया गया है भगवान विश्णु को विश्णु कह रहे हैं भगवान सीव को है ना मांतेश्वर मंदिर हाँ बिल्कुल सही है डी नमर होगा अगला प्रश्ण बताइए गोमतेश्वर की मूर्ति कहां पर इस्तित है यहां पर देखिए जवाब देना राइट अंसर क्या होगा कोसर नमबर देखिए दस नमबर का और दस नमबर का यहां पर आपका अंसर क्या ह बताया था बताईए जी ने सिवा जी को औरंग जेव ने अग्राइक किले में कब कैत कर वाया था कि हम विल्कुल सभीं अन्सर गया ओंगाल का प्रठम गवर्णर कसा बंग। वारेन हेस्टिंग 1773 1785 तक है ना बिल्कुल सही जवाब है आप सा नंबर आपका ए नंबर होगा अगला प्रश्ण बताईए नेमलिखेत में से कौन सा कथन नेताजी सुभाचंद्र बोश से सम्मंतित नहीं देखें यहां पर बताना है कौन सा कथन आपका नेताजी नाम से प्रसेत सुतंत्ता से नानी करम सा किन भारती राजियों से संबंदित हैं यह प्रश्ण ने कई वार कराया है तो देखें लाल बाल यानि लाल लाराजपत राय बाल अगर इनकी हम बात करेंगे तो यहां पर आपके पंजाब महराष्ट और बंगाल यह क्रम है आपक कहते हैं इसका नंबर का पंदर नंबर का हा बिकल्कुल देखिए फ़रान से जाना जाता है यहाँ पर किस अवदी को भारत में 60 करांति के नाम जाना जाता है तो याद रखिए का 1991 से लेकर 2003 का जो टाइम पीरियड था उसी को हम भारत में स्वाण करांती की नाम जानते हैं आपसर नमबर यहां पर बी नमबर आपका सही अंसर अपका हो जाएगा अगला प्रश्ण बताईए यहां पर देखिए आपको बताना किस घटना के बाद महात्मा गांदी ने असा आपसा नंबर हैं आपकर क्या होगा बिकल्ब नंबर आपका टी नंबर होगा Hmm ऐना के लिए अगरा प्रश्ण बताई है यहां पर प्시क्रस्ण भारत के इस और प्राची भारत के किस राज्य को प्राचीन समय में काम रूप के नाम से जाना जाता था यहाँ पर आपको जवाब देना है राइट अंसर आपका यहाँ पर क्या होगा चले यहाँ पर कमेंट करिए हाँ बिल्कुर सभी जबाब दिया गया है यहाँ पर आपका असम होगा बिल्कुर सभी अंसर दिया गया है अगला प्रश्च बताईए चलिया पर बताइए लेका हुआ भारत के किस राज जो को लडकती पहाड़ीयों की भूमि के नम से जाना जाता तो यहां पर देखिया आपका जवाब आ गया है कि कि अनीस नमबर का जवाब क्या होगा उन्नीस नमबर का यहां पर मिजोरम होगा है नृब देखेए यहां पर कि हां बिल्कुर सही अगला प्रस्दल्म बता Human किसैंद न कहा था कि अ किसने कहा था करा लगर लोग राबर्ट किलाई बता रहे थे उसका नंबर का बता रहे थे बारote में अगर हां रावर्ट के लाइव अगर तभी बताएंगे ना जब गवर्णर जनरल पूछेगा सब्सक्राइब किसने कहा था कि मैं सवाव सही समाजवादी हो यहां पर देखिए जवाब देना है और यहां पर हमारे बीचाव किया है बिल्कुर सही जवाब है जेल नेरो आ कि सम्पूर कांती का नारा किस ने दीया था हाना यह भी हम करा चुके हैं सम्पूर कांती नारा आपका दिया था जयपरकास नारायन अगरा प्रशन बताएई गदर पार्टी का गठन किस वर्स हुआ था देखिए लाला हरदयाल ने किया था सायन प्रांसिस्कों में कब किया था आपको बताना है हाँ एक नवंबर 1913 बिल्कुल सही जवाब है आपसा नंबर सी होगा अगला प्रशन बताईए लाल कुरती आंदोलन के नेता का क्या नाम था यहाँ पर देखिए जवाब देना है 23 नंबर का तो कह रहे हैं खान अब्दुल गफार खान बिल्कुल सही आपसा नंबर सी होगा अगला प्रशन बताईए भगत सिंग को फासी की सुनाने वाला नियायद इसकाउन था के चौबिस नंबर करें सरल एलजा इंप्रे ने यह बनत नहीं है यहाँ पर देखिए 24 नंबर करिये सभी लोग यहां पर जवाब क्या होगा काफी लोग का अनसर ए आ रहा है कुछ लोग सी पर बहुत लोग मार रहे हैं और सी भी मार रहे हैं लेखते हैं किसका सही है अंस जिनका वियात याद रखेगा मलब हाजी के सजर सुनाये था याद रखेगा में कई वारी पूछा भी गया जूसा कि अब दुबाड़ा कह नहीं होला चिक वहां पर क्या होगा और उपब टमान नीकौबारी दौब बिल्कुर सही जवाब है अगला प्रश्ण बताइए टकला मकान मरुस्तल कहां अवस्तित है और यहां पर दिखेंगे जवाब मेरे बिचा गया है बिल्कुर सही जवाब दिया गया है यह कहां पर है चाइना प्लस हाँ चाइना बिल्कुर सही है ना बिल्कुर राइट अंसर दिया गया है चाइना आपको लगा गया है बिल्कुल सही जवाब है आफसान नंबर ए होगा अगला प्रश्ण बताईए चलिए यहां पर बताईए राष्टी राजमार के फर्स्ट यानि पुराना क्रमां के इन में से किन इस्थानों को जोड़ता है यहां पर जवाब बताईए क्या होगा तो यहां पर आपका क्या यह बाता बढूंद स्रि लंका को अलग करने वाली जल यानि जल्राशी को सिए बताइए यहां प्रोछ सन्थि जलवायु किल्वाई ने बिल्कुरू भारत की जलवाई कैसी है भारत की जलवाई उश्र कटबंदी मानसुनी है तो आपको मानसुनी लगा गयाना है बिल्कुल सही है अगला प्रश्ण बताईए समराथ अकबर का मकबरा की सहर में इस्तित है आपसा नमबर डी होगा अगला प्रश्ण बताईए भारती सम्मिधान के इनमें से किस अनुछेद में कुद दसाओं में काम सिच्छा और लोक साहता पाने के अधिकार संबंदी प्रावधान निर्दिस्ट किये गए हैं कौन सा अनुछेद नमबर है आपका तो यहाँ पर अ अंतराष्टी सीमांकर रेखा को किस प्रसिद नाम से जाना जाता है किस प्रसिद नाम से जाना जाता है यहाँ पर बताईए राजर अंसर क्या होगा उत्तर कोरिया और दच्छिड कोरिया को अलग करने वाली अंतराष्टी सीमा रेखा ये आपकी है अर्तिस्मी कौंसी यह अर्तिस्मी अर्तिस्मी are तुरिस डिगरी अर्तिस्मी आपो दिया नहीं गया तो यही सायन सिमांकन रिखा कोई अर्तिस्मी कह Dazu है यह हमने बहुत बार बताया आपको जब भीricular शनी वाला अंसर न मिले तैस्मी आपको सायन सिमां Stern रेखा वाला विकल्प लगा कि आना दोनों का मतलवे कि ए अगला प्रशन बताई एक आंत निलगीरी पठार पर रहते हैं बिलकुल सही है यह टोटा भासा बोलते हैं आ यहापर बिलकुल सही जवाब दिया गया तमिल नाडु तमिल नाडु आपका अंसर यहाँ पर क्या न हैं यहां पर देख्या आपको बताना है राइट अंसर क्यों होगा कैने बिल्कुल सभी हैं बद्रियनाद मंद्री के निकट है बिल्कुल सही जवाब है आपसा नम्बर यहां पर क्या होगा अग्ला प्रेशन बताये सोन भद्र जिल्य को कितने राज्य की सीमाई इसवर्ष करती हैं हना यंपी 36 जारखंड और विहार चार राज हैं याद रखिएगा चार राज आपसा नमबर डी होगा हाँ बिलकुर सही जवाब है कुट्टे बहुत भावग रहें बिलकुर सही बात है यहां पर देखिए अगला प्रश्ण बताईए बारती समिधान की इन में से किस अनसूची में राज या केंदर सासित प्रदेशों को राज सवा की सीटे आवांटित किये जाने संबंधि प् यह भी प्रश्ण ने बहुत बार कराया है चौती अनसूची चली अगला प्रश्ण बताईए यहां पर बताईए विश्वत रेखा को दो बार विभाजित करने वाली नदी काउन सी है कि देखिए आपका अंसर यहां पर क्या होगा बताईए कांगो नदी बिल्कुल सही है हना कांगो नदी यहां पर बिल्कुल सही अंसर आपका होगा अगला प्रश्ण बताईए किस तिति को दिन और रात बराबर होते हैं कि बताईए यहां पर 49 नंबर का जवाब क्या होगा सभी लोग कमेंट करिए जल्दी से किस तिति को दिन और रात बराबर होते हैं किसके कारण होता है यह आपका क्या है बैक्टेरिया जीवाड होगा अंबर सभाला वहां इव बताई घरीलो अस्तिव भाब यहां पर च्जवाबब यहां पर क्या होगा एक सभी लोग यह आ किसने किया था कि अफ़िए बिल्कुल जवाब है बिल्कुल राश्टी खेल काउंसा है बता यह बांगला देश का राश्टी खेल क्योंसा है बताईए बादेस का खेले होंगे आप सभी लोग कवड़ी खेले होंगे हमें यह इसा नहीं लगा जिसी ने कवड़ी नहीं खेला होगा अगला प्रशन बताइए भारत के किस राज में राष्टी जल क्रीडा संस्थान है यहां पर जवाब बताईए क्या होगा 43 नंबर का अच्छा दीवी तुड़ा है चली बताईए आपर जवाब क्या होगा 43 का और 43 का जवाब आ गया करें गोवा आपसा नंबर सी कि संसोधन के तैद भारती संविधान के अनुश्यत नंबर 45 में जोड़ा गया था कि मंत्री परशत में प्रधान मंत्री सहीद मंत्रि के साथ कि अगला प्रस्ण बताइए बोरलाग पुरस्कार निम्न में से कि चेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है नार्मन बोरलाग आपने नाम सुना अपको याद ही आ गया होगा है ना अभी सुक में हरित करांति के जनाक भारत में स्वामीनातन आप तो समझी गए भारत के पूरोब प्रधानमंत्री प्रोब प्रधानमंत्र इंद्र गांधी ने मिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी थे आप संदिये विंग साफ आया डिसकवरी आफ इंडिया माइच्पेरिमेंट विफ्रोथ या माइच्व कि अश्यालिस नंबर करिए जल्दी से यहा होगा है तालिस नंबर का देखिए जवाब आ गया है हमें मालूम था कि आप लोग मारेंगे हमने बोला है भारती लगाया है भारती भारती लगा देंगे तो भारती थोड़ों है इसलिए जानबुझ कि आप सान ऐसे रखे जाते हैं कि आप पहले वाले विकल्प में नजट पढ़े आपकी आपका सरोजनी नाइडू भारती ने लगा होता तब आपका वता एनी बेसेंट अगला प्रशन बताईए अपको बचा करना नहीं रखे जाते हैं थोड़ा ध्यान नहीं देंगे गलत कर देंगे यहां पर बताईए क्या होगा तो कहे रहे हैं गो स्वामी तुलसी था जो कि बिल्कुल सही जवाब दिया गया अगला प्रशन बताईए राष्ट कभी मैथली स्रण गुप्त का जन में कहां पर हुआ था कि अच्छास करें उन्नाओं में हुआ था उन्नाओं में कहां गलत है यहां पर आपका होगा जहांसी जहांसी के पास पड़ता चिर गाओं वहीं पर वथा आपसा नमबर अगला प्रशन मताईए निमने में से किस जिले की सीमा नेपाल से लगति पताईए पचास नमबर का जवाब आ गया है कहह रहे हैं महराज गंज बिल्कुल सही है आपसर नमबर यहां पर यह और चलिए तो बहुत भूँत धन्यवाद सबीक्स तरीके से आपके जो प्रश्ने थे आपके कंप्लीट हो गए हैं उम्मीद है सेशन अच्छा लगा होगा लास्ट में जरूर बताईएगा कितने प्रश्णाप के सब्सक्राइब